बहुत शावदान रहना चाहिए, कोई भी अशत्क्रिया नहीं, बहुत बड़ा इनका दर्ण मिलता है, जीव जानते नहीं, अग्यान की धरा में मन मानी आचरण करते रहते हैं, जैसे शांत जल में ही हम देख सकते हैं, ऐसे शांत अंता करण में ही सारे भाव का प्रादुर् भाव में सबसे पहले रखा गया, शांत भाव अपने जीवन से दुख, चिंता और गरीबी को हटाने के लिए हम क्या करें, चलिए जानते हैं शरी गुरु जी के इस प्रवचन में, राधे राधे जो मनुष्य मेरा अस्रे ले करके मेरी प्राप्ती के लिए बताए गए सिधांतों के अणुशार प्रेतन करता है, उसके उस प्रेतन को देख करके हम उसको ब्रम इस्थिती प्रदान कर देते हैं प्रयतन से ने मिला पर प्रयास देख करके जैसे ये सोधा मैया लाला जी को बांधना चाहती है भागी बांधने के लिए अब लाला दोड़ रहे हैं मैया पकड़ने की चिस्टा करते प्रभू पीछे मुढ मुढ के देख रहे हैं मैया के माथे पर परशीना आ गया श्रमित ह पर वो प्रयतन नहीं छोड़ रहे हैं प्रभू स्वयम अपने को बंधा दिया बस ऐसा ही करते हैं जब उपाशक हार नहीं मानता हर कश्ट सेता हैं किसी प्रलोवन में रुकता भी नहीं है प्रयतन शील रहता है भगोत प्राप्ती के लिए तो प्रभू उसके प्रयतन को देखकर द्रवित हो जाते हैं और अपने आपको प्रकासित कर देते हैं पाप रहित जीवन ही द्रड भजन की योग्योता बहुत सावधान रहना चाहिए कोई भी असत्रिया नहीं बहुत बड़ा इनका दंड मिलता है जीव जानते नहीं अग्यान की धरा में मन मानी आचर प्रवुई शंत रूप में गुर्देव के रूप में सास्तर के रूप में ब्रह्मरिश्यों के रूप में हमें मार्ग बताते हैं हम प्रयास करें पुरणता उनकी तरफ से हम शर्णागती का प्रयास कर रहें पुरणता उनके हाथ में हम उनकी प्राप्ती का प्रयास कर र ये उनके उपर के बात हमें उसका चिंतन नहीं करना हमें ये चिंतन करना है कि आराथ्दिदेव की शिवा और कुछ चिंतन ना होने पावे ये ब्रद्दा आवस्था और ये मरन आवस्था जीते जी मुप्ति प्राप्त करने के लिए मानो देव मिला है अगर आप प्रयासरत रहे जीवन में अनुभो आपको नहीं हुआ और कभी भगवदाश्रे छोड़ कर आप इदर उदर भटके नहीं तो आपका शरीर पूरा होते होते भगवान अनुभो करा देंगे पिछे ऐसा बरणन किया है श्वयम प्रवुने कि उस शमय में श्वयम आकर इस्म्रती रूप्षे उसके हरदय में जागरत हो जाता हो क्योंकि जीवन भर लड़ खड़ाते हुए ही सही और हमारे तरप चलने का इसने प्रयास किया है और हमने मापुरुषू के मुख से सुना है कि जो उपाशक बाल्यावस्था से भगवान के मार्ग में लगे हैं उनको इस बात पर नई संतोस कर लेना चाहिए कि मरने के बाद भगवान मिलेंगे नई जीते जी अनुभो करना है शरीर छूटने के पहले ही हमें शरीर छोड़कर वो इस्थिती प्राप्त करनी है जो भागवतिक इस्थिती है ये शरीर ऐसे ही अनुभो होने लगता है जैसे कोट, सर्ट, बन्याईन स्थूल शरीर कोट सुक्षिन शरीर सर्ट कारण शरीर बनियाईन लेकिन पहनने वाला अलग है पहनने वाला न कोट है न सर्ट है न बनियाईन है बिल्कुल अलग प्रतीत होने लगता है अपना श्वरूप अपने आप से अनुभों में आता है किसी इंद्रियू के द्वारा नहीं किसी करण के द्वारा नहीं अपने श्वरूप का अन्भव अपने श्वरूप से ही होता है अपने से ही अपने का अन्भव होता है इसमें किसी अन्ने का सायोग नहीं है फिर साधना क्यों है क्योंकि ये पवित्र हो जाएं, ये पवित्र हो जाएंगे तो अपने स्वरूप में ले हो जाएंगे, शांत हो जाएंगे, जैसे शांत जल में ही हम देख सकते हैं, ऐसे शांत अंता करण में ही सारे भाव का प्रादुर्वा होता है, इसलिए भक्ती में भाव में सबसे पहल ही शरीर का राग नश्ठ हो जाए ये साधना की फल ब्रती है जो जीवन में शाधना की है अब शरीर शरीर ऐसा नहीं कि जिसका सरीर राग खतम हो जाता है उसे पीड़ा ही नहीं हो इसा नहीं है पीड़ा होती है पर परेशानी नहीं होती दर्द है पर दुख नहीं है ब्याक ब्रति रेती भगवदाकार, अब यहां किसी पीटा तो दर्द होगा, क्यों पीटा, यह ठीक हो जाए, कोई ब्रति ऐसी नहीं आए, जो शरीर में हो रहा है, सरदी लग रही, तो अगेंदरी में मैशुश है, कि हाँ सरदी है, प्रावदुशा तो वस्त्र मिल गया, ओल लिय नहीं मिला, कोई आकंशा नहीं, यह इस्तिती है, कि बुद्धी से तरकना से नहीं से समझा जा सकता है, वो इस्तिती है, ताथ पर यह हुआ, कि इस मनोश्य शरीर से, ब्रद्दावस्था आने के पहले और मृत्य वस्ता आने के पहले बगवत प्राप्ति कर लो, बात समझो, यह जो लोग भूले हुए है ना, कि यह यववन अवस्थाप भोगों के लिए, बड़े बुडे सिक्षा देते हैं, अरे तुम तो, अभी तुमारी तो, खेलने खाने के उमर, भजन के उमर है तुमारी, उनसे पूछो जोपदेश दे रहे खेलने, तुमारी उमर कौन सी है, तुम करते हो भजन, तुम भगवत चिंतन में रखते हो, पर वो वह उत्तर देने के सामर्त नहीं, इसलिए बोलने ही पाते, बड़े बुजुर्ग जिस समझाते हैं, तुमारी भजन करने के उमर थोड़ी है, तो यह पूछ जिवर, आपकी उमर कौन सी है, और अब आप क्या कर रहे हैं, बजन कोई खेल खिलोना नहीं है, जब तक आपने पूर्वा भ्याश नहीं किया, तो आपका भजन जीवन में आगे नहीं होने वाला, यह भूल जाओ कि लड़का, बच्चा, परिवार, उनके सब ब्याबर, और सब होने के बाद राम से जाकर ब्रंदावन में प्लेट लेंगे और खुब भजन करेंगे, बूल जाओ, प्लेट ले सकते हो, आओगे लेकिन या प्रपन्ची करोगे, भजन नहीं कर पाओगे, सत्संग में बैठोगे, सो जाओगे, सब्द समझ में नहीं आएगा, क्योंकि आप भ्याश ही ब्रदावस्था का तो समय हमें पता है, कि शरीर की ब्रदावस्था लगब लगब इतने वर्ष बाद आ जाएगी, लेकिन ब्रत्य वस्था तो एक सेकंड के बाद भी आ सकती है, इसलिए हमारा ये जो वर्तमान समय चल रहा है, ये भगवदा कार ब्रत्य से युक्त होना चाहिए, ब्रदावस्था के आने के पहले बगवद प्राप्ति कर ले ये बात तो समझ में आ जाती है, ये 60, 70, 75, 80, इसी को ब्रदावस्था कहते है, आजकल तो 60, 70 विरा देश्याम हो जाता है, अब तो जवाने नहीं समझ में आते हैं कि जवान कौन है भई, अब छुट चुटे बच्चे, स्मार्ट मुबाइल, आचरन, गंदे द्रश्चे देख देख करके गंदे कर लेना, कैसे उनके अंदर बात आएगी कि ब्रदावस्था के पहले बगवद प्राप्ति कर ले, ज़रूरत ही नहीं बगवद प्राप्ति को, आक आंग्शा ही नहीं हो, जान पन एकदम नर्क बन जाता है, यदि आपको इसी जन्म में उत्तम इस्थती को प्राप्त करना है, तो चाहे ग्रेश तो हो, चाहे बिरक तो हो, कभी भी बिरक आश्रम बाले को माताव बेहनों की तरप कुद्रश्टी से विने देखना चाहें, कुद्रश्टी भोग भावना, जननी समझानह परनारी, धन पराय विश्थे विश्भारी, जिनही राम तुम प्राण पियारे, तिनके मन शुग शदन तुम्हारे, मात्रवत पवित्र भाव, आपने को तो स्री जी की शखेया हैं, जैसे ललिता विशाखा, चंपक्चित्रा, तुम्ह विद्यारंग देवी, इंद्र लेखा और सखी सुदेवी, सकल यूथ हित सेवी, ऐसे ही चराचर की, जितनी शरीर में भावना हम पवित्र कर पाएंगे, उतनी दोस्ष हमारा नश्ठ हो जाएगा, यह जितनी श्त्री शरीरदारी, यह सम मेरी प्यारी जीव की लाणली से चरिया है, इनके चरणों प्रणात बस, बिरक्त उपाशक को माताव वेहनों से बेनों से शंबाट फंड नहीं करना चाहिए, बीच में एक किसी को डाल, और दूसरा शादर को खड़ा होगे, नहीं बाहर, निकलो बाहर, अगर बात ही करनी है, तो मैदान में करो, खड़े हो करके, और क्या बात करनी है, हम भगवत प्राप्ति के मार्ग में चले हमें क्य रष्टी ही न करे भोग विरत्ति के, अगर की, तो सारे शुकृत नश्ठ हो जाएंगे, चाहिए वो इस्त्री शरील, चाहिए वो पुरुष शरील हो, इसलिए परनारी पर पुरुष त्याक कर, पर ये सत्संग जिनके कानों में नहीं पोचता है, शास्त्र, श्वाद्या नहीं करते हैं, वो इसे मनोरंजन समझने लगे, इसे दर्म नहीं समझते, वो इसे मनोरंजन समझते, क्या इसमें बिगड़ जाता है, जो शास्त्र हैं, उनका श्वाद्या कभी करते नहीं, आप उनको जो शमय मिलता है, तो नोटन की नाटक से नेमा देखते हैं, जिनमें आच्रण बढ़ते रहे ते कैसे बगवत प्राप्ती की बात आएगी अगर ग्रेश्त दर्म में है तो शुद्ध कर्म करे जो उसके शास्तरन कुल बढ़न किये गए वो भी सत्सन से ही पता चलेगा शुद्ध कर्म क्या है अशुद्ध कर्म क्या है जो दूसरे के धर्म का नास करता है कुकर्म करता है वो कभी शाधन मार्ग पर कैसे चलने की शोच सकता है प्रेतियोंने किसको प्राप्त होती है तो बोले जो भूत प्रेतों की पूजा करते है जो अंडा मांस सराव ये सब खाते पीते है दूसरे के धन को जो चोरी करते है मन में वैयर, द्वेश अहंकार रखकर करके जो इंसा करते है और परिस्त्री से जो व्यविचार करते है वो गोर प्रेतियोनी को प्राप्त होता इसका प्रमान दुन्दकारी है पढ़ के बागवत में देख लेजा आशा है पोजी श्रीगुरु जी का ये प्रवचन आपके लिए बहुत लाबकारी होगा और आप भी इन बातों को अपनी जीवन में उतार कर पुन्ने और सुख के भागी बनेंगे श्रीगुरु जी के इस प्रवचन से हुए अनुभव को आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमारे परिवार के साथ व्यक्त कर सकते हैं श्रीगुरु जी के मुखार विंद से हमें आध्यात्मिक ज्यान की प्राप्ती ऐसे ही होती रहे भगवान से यही प्राथना है आप सब को प्रेम भरा राधे राधे